Students, एक बार फिर से आपका एक और नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे Class 12th English Pariksha Adhyayan Model Question Paper 2 की grammar. तो वीडियो के स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज मैं आपको इस मॉडल क्वेश्चन पेपर का सेट 2 डिटेल में एक्सप्लेन कराने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए बच्चों, ये हमारी Class 12th English Pariksha Adhyayan Model Question Paper का सेट 2 है। इससे पहले की वीडियो में हमने सेट 1 को डिटेल में समझा था। आई होप आपने उस वीडियो को भी देख लिया होगा। ये हमारा सेक्शन ए, लेकिन हम चलते हैं डायरेक्टली सेक्शन सी की तरफ, चूँकि grammar का पोर्शन है। तो इस वीडियो में हम सिर्फ grammar को समझने वाले हैं। ये हमारा सेक्शन सी है जो कि grammar का पोर्शन है। पहले हम फिल इन द ब्लैंक्स को समझते हैं, इसके बाद हम इसकी do as directed को भी समझेंगे। तो बच्चों, हमारा पहला क्वेश्चन है, Ram prefers milk blank space tea. Option हमारे सामने देन, टू, एट और फॉर। इन चारों ही में से हमें एक करेक्ट आंसर बताना है। आप भी राइट आंसर को गेस करते जाइएगा। तो स्टूडेंट देखिए, इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा हमारा बी वाला, यानी कि 2 इसका करेक्ट आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। Ram prefers milk to tea. अच्छा, अब आपको पता कैसे चलेगा कि 2 क्यों ही आए, क्यों आएगा, देन एट फोर क्यों नहीं आएगा, 2 राइट आंसर क्यों है? ठीक है, चलो उसका भी मैं आपको रीज़न बताता हूँ कि यहाँ पे 2 क्यों आएगा। तो देखो, ये जो सेंटेंस है इसमें आप एक वर्ड को देखिए, प्रेफर्स। तो बच्चों, सेंटेंस में अगर प्रेफर्स वर्ड दिया गया होता है तो इसके साथ टू का यूज़ किया जाता है। पॉइंट टू बी नोटेड, इस बात को आप कहीं नोट करके रख लीजिए कि प्रेफर के साथ टू वर्ड का यूज़ किया जाता है। So Ram prefers milk to tea, Ram prefers milk to tea, prefers आया है इसलिए हम यहाँ पे टू का यूज़ कर रहे हैं। बस यही नियम है और इसी को आप लिख के रख लीजिए। तो स्टूडेंट्स, हमारा सेकंड एग्जाम्पल है my uncle died blank space cancer. अब देखिए, इसमें ऑप्शन हमारे सामने ऑफ, फ्रॉम, ऑफ और बाय। अब इसमें से भी हमें करेक्ट आंसर को बताना है। तो स्टूडेंट देखिए, यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ये होगा ऑफ। क्या होगा? ऑफ। अच्छा, ऑफ क्यों होगा? तो देखो, ये जो डाइड वर्ड है इसके साथ भी ऑफ का यूज़ किया जाता है। जिस तरह से प्रेफर वर्ड के साथ टू का यूज़ होता है, सेम उसी तरह से डाइड वर्ड के साथ ऑफ का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा ये ऑफ होगा। एक एक रूल जो मैं आपको बता रहा हूँ इसको आप लिखते चलिए, आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं जाने वाली है grammar में। आप बिल्कुल करेक्ट आंसर देकर आप आएंगे एग्जाम में। बस जैसा आपको बताया जा रहा है वैसा आप याद रखिएगा, और याद रखने के लिए आप अब इसको लिख कर रख लीजिए, यानी कि नोट कर लीजिए नियम कि डाइड वर्ड के साथ ऑफ का यूज़ होता है। और एक वर्ड होता है सफ़र। तो बच्चों बच्चों ये सफ़र वर्ड होता है, इस सफ़र के साथ फिर फ्रॉम आता है, यानी कि किसी डिसीज़ से, किसी बीमारी से अगर कोई सफ़र होता है यानी कि पीड़ित होता है तो फिर हम फ्रॉम का यूज़ करते हैं। और अगर किसी बीमारी से किसी की डेथ हो जाती है, डाइड वर्ड आता है, तो फिर वहाँ पर हम ऑफ का यूज़ करते हैं। तो इसलिए राइट आंसर जो है वो ऑफ है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। सो स्टूडेंट्स, हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है Hemant is poor blank space honest. इसमें भी हमारे सामने जो ऑप्शंस हैं एंड, बट, और, और नॉर। ठीक है, अब इसको ज़रा ध्यान से समझिए कि इसका राइट आंसर क्या है और वो क्यों है। सबसे पहले तो मैं आपको क्लियर कर दूं, इसका जो राइट आंसर है वो है बट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Hemant is poor but honest. अच्छा, अब इसमें बट क्यों आएगा, एंड क्यों नहीं आएगा, और क्यों नहीं आ सकता, नॉर क्यों नहीं आता, चलो इसके पीछे की वजह भी जान लेते हैं। देखो ये जो सेंटेंस है हेमंत इज पुअर, यानी कि हेमंत गरीब है। बच्चों पुअर का मतलब होता है गरीब, ये बात ऑलरेडी आप सभी जानते हैं। और दूसरा ऑनेस्ट, जिसका मतलब होता है ईमानदार। क्या मतलब होता है? ईमानदार। तो हेमंत इज पुअर, हेमंत गरीब है लेकिन ईमानदार है, यानी कि यहाँ पे दो अपोजिट बातें चल रही हैं। एक तरह से ये कॉन्ट्रास्ट है कि एक तरफ तो हेमंत को गरीब बताया जा रहा है कि हेमंत गरीब है, दूसरी साइड अदर हैंड हेमंत ईमानदार है। तो यहाँ पे ये चीज़ क्लियर होती है कि बट का यूज़ किया जाएगा, जिसका मतलब होगा लेकिन या किंतु। तो Hemant is poor but honest, Hemant गरीब है लेकिन ईमानदार है, इसलिए हम यहाँ पे बट का यूज़ करेंगे दो अपोजिट बातों को बताने के लिए। ठीक है, दो अपोजिट बातों को बताने के लिए बट का यूज़ करते हैं। चलो आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। He has hardly money, many, some, little, any. चलो पहले इसका राइट आंसर जानते हैं। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर है ये राइट आंसर एनी है, सम नहीं आएगा। अगर आप सोच रहे हैं कि इसका राइट आंसर सम आना चाहिए तो आप रॉन्ग सोच रहे हैं। बच्चों इसका जो राइट आंसर है ये एनी है। He has hardly any money. अच्छा एनी क्यों है, वो अपना पेन उठाइए और नोटबुक में इस रूल को लिख लीजिए कि जो हार्डली वर्ड देखने को मिल रहा है इस हार्डली के साथ एनी यूज़ होता है। क्या होता है बच्चों, एनी का यूज़ होता है। तो जब भी सेंटेंस में हार्डली आता है उसके साथ आपको एनी देखने को मिलेगा। He has hardly any money, यानी कि जो सेंटेंस है ये देखने में आपको अफर्मेटिव लग रहा है लेकिन इसका सेंस निगेटिव निकल रहा है, क्योंकि हार्डली का मतलब ही होता है मुश्किल से। तो यहाँ पे आपको एनी लगा देना है जब सेंटेंस में हार्डली आपको देखने को मिले। ठीक है, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक और ईजी ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, इससे आसान ट्रिक आपको कोई भी नहीं बताएगा। ठीक है, बस इन ट्रिक को आप लिखते जाइए। आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। Kites are being flown, fly, flying, flew. अब देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों। इसका राइट आंसर होगा ए वाला, flown. Kites are being flown. अच्छा फ्लोन क्यों होगा बच्चों, ये जो सेंटेंस है ये पैसिव वॉइस है। क्या है बच्चों, ये जो सेंटेंस है ये पैसिव वॉइस में, ये एक्टिव नहीं है या पैसिव वॉइस। कैसे, क्योंकि यहाँ पे देखो काइट्स आर बीइंग लिखा हुआ है और काइट्स यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट का काम नहीं कर रहा है। तो किसी भी पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ किया जाता है। फ्लाई मतलब उड़ना होता है या उड़ाना, तो फ्लाई की जो सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म होती है, सेकंड फॉर्म तो फ्लू होती है, लेकिन जो थर्ड फॉर्म होती है वो फ्लॉन होती है। तो यहाँ पे आपको वी थ्री बताना थी, तो यहाँ पे काइट्स आर बीइंग फ्लोन, ठीक है, पतंग उड़ाई जा रही हैं, फ्लोन इसका राइट आंसर है। Question number 6, my brother is engineer, ठीक है, ऑप्शन हमारे सामने हैं ए इन द यानी कि आर्टिकल। तो बच्चों देखो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा एन, इंजीनियर। अच्छा इंजीनियर क्यों होगा? देखो अगर आप इसको हिंदी में राइट करके देखेंगे इंजीनियर, राइट, अब इंजीनियर के बाद के लेटर से कोई मतलब नहीं, स्टार्टिंग का लेटर को देखिए ई, ई एक वाउल साउंड है, ई एक वाउल साउंड है, तो यहाँ पे एन राइट आंसर होगा। My brother is an engineer. जब भी किसी भी वर्ड के फर्स्ट लेटर का साउंड वाउल है तो वहाँ पर फिर हम एन लगाते हैं, कंसोनेंट साउंड के पहले ए लगता है। चलो अब देखते हैं 7 नंबर का, ठीक है, इसको भी समझ लीजिए। No sooner did the thief see the see me, sorry, he ran away because then that is. तो इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा then, T H A N, then, then इसका राइट आंसर है। अच्छा क्यों है देन? क्योंकि देखो ये नो सुनर आया है ना, नो सुनर के साथ देन का यूज किया जाता है। No sooner did the thief see the see me then he ran away. तो इस बात को भी आप लिख लीजिए कि नो सुनर के साथ आपको देन लगाना है बस। और देन भी कौन सा वाला, ये टी एच ए वाला देन. ऑप्शन में अगर आपको T H E N then मिल जाए तो ये मत लगा देना, ये रॉन्ग होता है, इसका मीनिंग अलग होता है, लेकिन यहाँ पे ये सूट नहीं होगा। वर्ड, वर्ड जो सूट है वो देन है। तो नो सुनर के साथ T H A N then का यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे जो एग्जाम्पल दिए हैं वो सही हैं कि रॉन्ग है, क्योंकि कभी-कभी इनके आंसर भी रॉन्ग होते हैं, ऑलवेज नहीं होते हैं, मैं कभी-कभी बता रहा हूँ, ठीक है। टू सही था, ऑफ सही था, बट सही था, एनी, फ्लोन, एंड देन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इनके आंसर बिल्कुल सही हैं। अब आते हैं बच्चों हम do as directed पे। अब do as directed को समझते हैं। पहला question, people speak English all over the world, change to passive voice. तो हम पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो बच्चों एक्टिव को पैसिव में चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको ऑब्जेक्ट को फाइंड आउट करना है कि जो सेंटेंस आपको दिया गया है उसमें ऑब्जेक्ट क्या है, क्योंकि पैसिव बनाने के लिए पहले आपको ऑब्जेक्ट लिखना होता है। तो बच्चों ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पे English है, all over the world object नहीं है, all over the world other word है। तो राइट जो ऑब्जेक्ट है वो English है। तो पहले हम यहाँ पे लिखते हैं English, ऑब्जेक्ट से स्टार्टिंग करते हैं English, ठीक है। इसके बाद देखो ये जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट इंडेफिनेट का है, तो जब एक्टिव प्रेजेंट इंडेफिनेट का है तो पैसिव भी प्रेजेंट इंडेफिनेट में ही बनेगा। और ऑब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है English, इसलिए जो हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे वो होगी इज, English इज। अब हमें यूज़ करना वी थ्री, बिकॉज सभी पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए लगती है। तो स्पीक की थर्ड फॉर्म क्या होती है बच्चों, स्पोकन। तो यहाँ पे हम राइट कर देंगे English is spoken, English is spoken. अब इसके बाद हम अदर वर्ड यूज़ करेंगे जो कि ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो यहाँ पे आप राइट कर देंगे ऑल ओवर द world. English is spoken all over the world, English पूरे वर्ल्ड में बोली जाती है। ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। ये पैसिव वॉइस है। अब इसमें बाय पीपल नहीं आएगा, पीपल हट जाएगा, इसको भी आप नोट कर लीजिए। स्टूडेंट बस यही मिस्टेक कर जाते हैं, वो बाय पीपल लगा देते हैं। बच्चों people, somebody, someone, nobody, no one, ऐसे वर्ड अगर एक्टिव में होते हैं तो इनको हटा देते हैं, इनको पैसिव में नहीं लिखते हैं, क्योंकि अंडरस्टूड होते हैं, इससे सेंटेंस क्लियर हो जाता है कि English is spoken all over the world, तो ये अंडरस्टूड हो चुका है। अब इसके बाद आपको पीपल लगाने की ज़रूरत नहीं है। सो स्टूडेंट हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है Radha did not go to school, she was ill. करना क्या है हमें, combine to make a complex sentence using because. Because का यूज़ करके सेंटेंस को कम्प्लेक्स बनाना है, ठीक है। अब कैसे करेंगे, देखो कुछ नहीं करना है आपको, यहाँ पे फुल स्टॉप को हटाकर इसके सेंटर में बिकॉज लगा देना है। क्या लगा देना है, because. और Radha did not go to school because she was ill. Radha school नहीं गई क्योंकि वे बीमार थी। तो यहाँ पे हमने रीज़न बताया है, इसलिए आप यहाँ पे दोनों सेंटेंस के बीच में बिकॉज का यूज़ करेंगे और फुल स्टॉप को इस स्कूल के बाद वाले फुल स्टॉप को हटा देंगे, ठीक है। और Radha did not go to school because she was ill, ये हो जाएगा right answer. Next, he does duty well, change into negative. Negative में चेंज करना है। देखो नेगेटिव में चेंज करने के लिए सबसे पहले सेंटेंस को आप पहचानो। सेंटेंस हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, किसका है बच्चों, प्रेजेंट इंडेफिनिट का। अच्छा कैसे पहचानोगे, वर्ब से। जो डज लिखी है ना, ये डज यानी कि डू मतलब होता है करना, तो सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है इसलिए यहाँ पे ई एस लगा के इसको बना दिया गया है डज। जैसे कि अगर यहाँ पे गो होता तो गो का गोज हो जाता, ऐसे ही डू का डज कर दिया इन्होंने, ठीक है। चलो बनाते हैं नेगेटिव। पहले हम लिखते हैं, ये वाला कर रहे हैं ना, पहले हम सब्जेक्ट लिखते हैं, तो सब्जेक्ट हमारा क्या है यहाँ पे ही। अब ही के साथ हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे लगेगी डज। अब ये देखो एक एक वर्ड में आपको बता रहा हूँ मैं कौन सा वर्ड यूज़ कर रहा हूँ। डज लगाई। अच्छा डज क्यों लगाई, क्योंकि सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है, ही ही सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए हेल्पिंग वर्ब में डज। नेगेटिव बना रहे हैं तो नॉट लगा दीजिए, ही डज नॉट, और इसमें से ई एस हटा के वर्ब की first form do, he does not do. अब लिख दीजिए his duty, is duty well, ये राइट आंसर हो गया। He does not do his duty well, ये इसका राइट आंसर बन गया। तो डज नॉट के बाद आपको डू लगाना है। 90% स्टूडेंट ये मिस्टेक करते हैं, ये डू को नहीं लगा पाते हैं, सेंटेंस इनकम्प्लीट बना के आ जाते हैं और कहते हैं कि बनाया सही था। भाई आप मैच कीजिए ना, सब्जेक्ट है, हेल्पिंग वर्ब है, नॉट है, आप वी वन चाहिए, वी वन तो यहाँ पे डू लिखेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Her father teaches her Hindi, simple tense में बनाना, चेंज इनटू पास्ट सिंपल में। तो पास्ट सिंपल में चेंज करने के लिए इस टीच को टॉट कर दीजिए, T A U G H T, ये इसकी सेकंड फॉर्म हो गई, बिकॉज पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज़ किया जाता है। तो her father taught her Hindi, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। Next, the child cried for milk, change to present continuous. Present continuous में चेंज करना है, प्रेजेंट कंटिन्यूस में चेंज करेंगे, पहले सब्जेक्ट लिखेंगे द चाइल्ड सिंगुलर इसलिए हेल्पिंग लगे इज, और क्राइंग में आप आई एन जी लगा दीजिए, द चाइल्ड इज क्राइंग, और बाद में लिख दीजिए for milk, the child is crying for milk, इसका राइट आंसर होगा। कंटिन्यूस में बनाना है इसलिए हेल्पिंग वर्ब इज आएगी और वर्ब में आई एन जी लगाएंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। If they do not work properly they will be punish. Unless का यूज़ करना है इफ़ के प्लेस पर, कर लेते हैं कैसे होगा देखो। इफ़ को हटा कर यहाँ पर राइट करते हैं अनलेस, अनलेस, इफ़ को हटा के हमने लगाया अनलेस। अब they do not work properly को बना दीजिए आप अफर्मेटिव, कि बच्चों अनलेस में नॉट इंक्लूड होता है, तो unless they, they work properly, तो अब पहला वाला हमारा नेगेटिव था तो अब बाद वाले में कुछ नहीं करेंगे, उसको सेम लिख देंगे, they will be punished, they will be punished, unless they work properly they will be punished. ये इसका राइट आंसर होगा। पहला वाला नेगेटिव था तो उसको अफर्मेटिव में चेंज कर दिया अनलेस का यूज़ करते टाइम, बाद में कोई हमने चेंजेस नहीं कराए। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Some people are rich they are not happy, combine using but, but का यूज़ करना है तो बीच में लगा दीजिए बट, बस। Some people are rich but they are not happy, some people are rich but they are not happy, ये राइट आंसर होगा। आप इसको देख लीजिए, यहाँ पे इन्होंने ये आंसर दिया, इसको मैच कर लेते हैं। English is spoken by people बिल्कुल रॉन्ग दिया है यहाँ पे, ऑल ओवर वर्ल्ड ये रॉन्ग है। अब देखो इनका फॉल्ट अपन ने पकड़ा लिया, मैंने आपको बताया था ना इसमें कभी कभी गलत दिया होता है। पहला वाला ही आंसर इन्होंने रॉन्ग दिया है। English is spoken all over the world ये राइट आंसर है, हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है जो मैं आपको बता रहा हूँ। इनके आंसर के भरोसे रहोगे रॉन्ग करके आ जाओगे। हमने जो आपको आंसर बताया वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। आप किसी भी अच्छे English के टीचर से बात कर लेना, पूछ लेना। English spoken all over the world आएगा, ये बाय पीपल वगैरह बिल्कुल नहीं आता है, कुछ भी छाप देते हैं ये लोग। नेक्स्ट देखते हो, Radha did not go to school because she was ill, सही है। He does not do his duty, बिल्कुल ठीक था। हर फादर टॉट, ठीक है। The child is crying for milk, ठीक है। Unless they work properly they will not be punish, ये भी रॉन्ग कर दिया, ये भी गलत कर दिया इन्होंने, ये भी आपका रॉन्ग है। इन्होंने लिखा unless they work properly they will not be punish, यदि वे ठीक से काम नहीं करते तो उनको पनिश नहीं किया जाएगा। भाई ऐसे कैसे होगा, अगर ठीक से काम नहीं करते तो उनको पनिश किया जाएगा ना, तो ये नोट लगाने की क्या ज़रूरत थी, ये भी इनका रॉन्ग आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, सब people are rich but they are not happy, ठीक है, ये तो ठीक ठाक है। तो इनमें दो आंसर इन्होंने रॉन्ग दिए और हमने जो आपको आंसर बताया वो सही है। ओके स्टूडेंट, तो ये था हमारा सेट पेपर टू जो मैंने आपको एक्सप्लेन करा दिया है और जो गलतियाँ थी वो भी मैंने आपको सही बता दी है। तो स्टूडेंट आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने सभी फ्रेंड के साथ ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीजिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह की और भी वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। जल्दी हम Question Bank का Solution भी आपके लिए लेकर आएंगे। सबसे पहले अब हम इनके चारों सेट पेपर को कवर कर लेते हैं, इसके बाद मैं आपको लास्ट टेन ईयर्स के क्वेश्चन पेपर भी प्रोवाइड कराऊंगा, यानी कि उनका Solution भी आपको इसी चैनल पर बताया जाएगा। कुल मिलाकर आपकी English की अच्छी खासी तैयारी इसी चैनल पर हो जाएगी। बस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर ज़रूर करना और वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप कमेंट्स बॉक्स जाकर कमेंट्स करके भी बता सकते हैं। Thanks for watching.